सबसे पहले संयोजी ऊतक की अगर बात करें, Connective Tissue की बात करें, तो सबसे ज़्यादा वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड कनेक्टिव टिश्यूज़ की कैटेगरी के अंदर ये आता है और जो अदर टिश्यूज़ हैं उनको आपस में लिंक करता है, उनको आपस में सपोर्ट करता है ये। अगर बात की जाए Connective Tissue की, तो Connective Tissue के दो पार्ट होते हैं, ये आपको बताया था, एक सेल होता है और एक एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स। एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स के दो पार्ट, एक फाइबर और एक ग्राउंड सब्सटेंस। फाइबर को बोलते हैं अपने तंतु, और जो ग्राउंड सब्सटेंस होते हैं उनके अंदर आपको पेप्टिडोग्लाइकिन है, ग्लूकोअमीनोग्लाइकिन है या ग्लाइकोप्रोटीन्स देखने को मिलते हैं। उसके बाद अगर अपने आगे बात करें तो मैंने आपको बताया था कि सेल्स और सेल की एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स के भी पे अपने इनको कैटेगराइज कर सकते हैं। सेल कौन कौन सी हो सकती है? हाँ जी, सेल कौन कौन सी हो सकती है? Fibroblast, second number mast cell, third number, fourth number adiposol, fifth number, six number और last reticular cell. Fibroblast, mast cell, macrophage, adipose cell, cell, plasma cell, lymphocyte और reticular cell. On the basis of अगर बात करें एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स तो इसमें फाइबर्स मिलते हैं और इसके अलावा ग्राउंड सब्सटेंस मिलेंगे। फाइबर्स में क्या मिलेगा आपको? कोलेजन फाइबर है, इलास्टिन फाइबर और रेटिकुलिन फाइबर है। आफ्टर that ground substance की बात की जाए तो ग्राउंड सब्सटेंस के अंदर आपको ग्लूकोजामिनोग्लूकेन्स मिल सकते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन्स मिल सकते हैं और पेप्टिडोग्लाइकेन आपको मिल सकते हैं। मॉडिफाइड पॉलीसैकेराइड इनको बोला जाता है। ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, मॉडिफाइड पॉलीसैकेराइड, इसको आप अच्छे से ध्यान रखना। एक चीज और आप अच्छे से याद रखें कि सेल और सेल की एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स को एक्सप्लेन किया था आप लोगों को कि एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स के अंदर फाइबर्स कैसे प्रेजेंट होंगे। तीन तरीके के फाइबर है, एक है कोलेजन फाइबर, एक आपके इलास्टिन फाइबर और थर्ड नंबर क्या है, रेटिकुलिन फाइबर। जो कोलेजन फाइबर आपको देखने को मिल रहे हैं वो कैसे होते हैं? वो व्हाइट होते हैं, ब्राइट होते हैं और लॉन्ग होते हैं, थिक होते हैं। समझ में आई बात? और अनब्रांच कंडीशन वाले होते हैं। जबकि अपने बात करते हैं इलास्टिन फाइबर की तो येलो है, थिन है, इलास्टिक है। रेटिकुलिन फाइबर जो होते हैं उनके अंदर आपको ब्रांचेज अच्छी खासी देखने को मिलती है। मोस्टली वो फैगोसिटिक सेल्स के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, रेटिकुलर सेल्स जो होती हैं उनके अंदर देखने को मिलेंगे। क्लियर? ये आपको नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डिस्ट्रीब्यूशन इनका देखने को नहीं मिलता है, बट इन दोनों का डिस्ट्रीब्यूशन आपको नॉर्मली देखने को मिलेगा। फाइबर्स में दोनों होंगे, कौन सा ज्यादा होगा उसके बिहाफ पे आप येलो और व्हाइट फाइबर के अंदर कैटेगराइज करते हो कनेक्टिव टिश्यूज को। क्लियर? नेक्स्ट, उसके बाद आप लोगों से डिस्कस हुआ था कि नंबर ऑफ सेल्स को आप किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि सॉल्ट डिपोजिशन होगा, सॉल्ट डिपोजिशन नहीं होगा, या फिर एडिपोज सेल के बिहाफ पे अगर अपने बात करें तो इनके अंदर आपको फैट डिपोजिशन देखने को मिलता है। क्लियर? फिर उसके बाद आप लोगों से डिस्कस हुई थी बात ये चीज़ कि जब भी अपने बात करते हैं स्किन की, तो स्किन के अंदर आपको क्या देखने को मिल रहा है? स्किन के अंदर आपको आउटर सबसे लेयर जो कैसी है, स्ट्रेटिफाइड है, केराटिनाइज है, उसके जस्ट नीचे आपको क्या मिलता है, डर्मिस। डर्मिस के अंदर आपको नंबर ऑफ सेल्स देखने को मिल रही हैं और उसका कनेक्शन होता है आपकी ब्लड वेसल से। इन यहाँ पर जो आपको just beneath to the cells जो टिश्यू देखने को मिलता है इसको बोलते हैं एरियोलर टिश्यू। इसके अंदर अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी मैक्रोफेजेस है, मास्ट सेल्स हैं और फाइब्रोब्लास्ट सेल्स हैं। और फाइब्रोब्लास्ट सेल्स जो है फाइबर्स को सिक्रेट करती हैं, इनको आप अनडिफरेंशिएटेड सेल्स जो है मान सकते हैं। और अनडिफरेंशिएटेड सेल इस वजह से बोल रहा हूं क्योंकि ये खुद मॉडिफाइड हो जाती हैं। Fibroblast cells becomes to osteoblast और कॉन्ड्रियोब्लास्ट। फाइब्रोब्लास्ट खुद एक जैसे मैं बोल रहा हूँ इसकी आइडेंटिटी है तो आप बोलोगे सर इसको अनडिफरेंशिएटेड क्यों बोल रहे हो? अनडिफरेंशिएटेड मैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ ताकि आपको चीजें समझ में आए। एनसीईआरटी में कहीं पर भी मेंशन नहीं है this cells is former cells of osteoblast और कॉन्ड्रियोब्लास्ट, ये आपको समझाने के लिए बताया गया है। वैसे सारे का सारा ओरिजिन मेसोडर्म के अंदर प्रेजेंट जो मेसेनकाइमल सेल्स होती हैं वहीं से होता है इन सभी का ओरिजिन। नेक्स्ट, उसके बाद आप लोगों से डिस्कस हुआ था कि टाइप्स ऑफ Connective Tissue के बारे में तीन तरह के Connective Tissue होते हैं। एक होता है वास्तविक संयोजी ऊतक, प्रॉपर Connective Tissue, एक होता है स्केलेटन Connective Tissue और थर्ड नंबर होता है इसका फ्लूइडिक Connective Tissue. क्लियर? उसके बाद जो वास्तविक संयोजी ऊतक उसमें लूज एंड डेंस दो कैटेगरी है। स्केलेटन Connective Tissue की अगर अपने बात करते हैं, यहाँ पे बोन और कार्टिलेज आते हैं और फ्लूइडिक Connective Tissue के अंदर ब्लड और लिम्फ आता है। सबसे पहले लूज और डेंस की बात की जाए तो लूज के अंदर आपको फाइबर्स का नंबर क्या मिलेगा इनकम्पैरेटिवली कम और ग्राउंड सब्सटेंस का नंबर क्या होगा ज्यादा। सेकंड नंबर डेंस अगर प्रॉपर Connective Tissue की बात करें तो फाइबर्स का नंबर क्या होगा ज्यादा और ग्राउंड सब्सटेंस का नंबर क्या होगा कम। क्लियर पूरी क्लास? सेकंड नंबर बात की जाए स्केलेटन Connective Tissue की तो इसके अंदर बोन एंड कार्टिलेज है और यहाँ पर ब्लड और लिम्फ किसमें देखने को मिलते हैं आपको फ्लूइडिक Connective Tissue के अंदर, जिसके अंदर फाइबरलेस मैट्रिक्स आपको देखने को मिलती है। ये डिस्कस हुआ था। उसके बाद आप लोगों को डिफाइन किया गया था नंबर ऑफ सेल्स के बारे में कि सेल्स कौन कौन सी होती हैं। सेल्स का description, fibroblast cell, mast cell, macrophages, adipose cell, lymphocyte, plasma cells, ये इंपॉर्टेंट सेल्स है जो आपको पढ़नी है। उसके अलावा ब्लड सेल्स जितनी भी हैं वो सारी Connective Tissue की सेल्स ही हैं, ठीक है। फाइब्रोब्लास्ट सेल्स अनडिफरेंशिएटेड सेल्स मैंने इसको बोला था, इरेगुलर शेप होती है, फाइबर्स को सिक्रीट करती हैं, ऑस्टियोब्लास्ट एंड कॉन्ड्रोब्लास्ट को बनाती है। मास्ट सेल टिश्यू के अंदर प्रेजेंट होगी तो उसको मास्ट सेल बोलेंगे और ब्लड के अंदर सर्कुलेटिंग होगी तो वो वही सेल क्या होती है, बेसोफिल सेल्स होती हैं। हिस्टामिन, सेरोटोनिन और हेपेरिन का सिक्रीशन करती हैं। Histamine is responsible as an vasodilator and serotonin is responsible as an vaso work as an vasoconstrictor and heparin is work as an anticoagulant, जिसको नेचुरल एंटीकोएगुलेंट बोलते हैं, जो अपने ब्लड के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। इसके बाद इनकी शेप देखी जाए तो अमीबोइडल शेप होती है। मैक्रोफेजेस का मेन वर्क होता है फैगोसिटिक एक्शन। क्या होता है? फैगोसिटिक एक्शन। और उसके बाद बात की जाए एडिपोज सेल की तो दो तरीके की होती है, on the base of fat deposition. Single granules है तो मोनोलोकुलर होगा और एक से ज्यादा ग्रेन्यूल्स आपको देखने को मिलते हैं तो मल्टीलोकुलर होगा। आपकी एनसीईआरटी ने जो डायग्राम दिया है वो कौन सा दिया है? सिंगल वाला दिया है, मोनोलोकुलर का डायग्राम आपको डिफाइन किया हुआ है। और बात की जाए लिम्फोसाइट की तो अमीबोइडल शेप होती है, टी लिम्फोसाइट बी लिम्फोसाइट में फर्दर डिफरेंशिएट होती है, T lymphocyte T helper T cytotoxic और बी लिम्फोसाइट आगे प्लाज्मा सेल, डेंड्राइटिक सेल्स और मेमोरी सेल्स की फॉर्मेशन करती है। प्लाज्मा सेल मेनली आपको याद रखना है क्योंकि उनसे फर्दर एंटीबॉडी की फॉर्मेशन होती है जो लिम्फोसाइट के फर्दर मॉडिफिकेशन से ही आपको देखने को मिलती है। लिम्फोसाइट में भी बी लिम्फोसाइट से प्लाज्मा सेल का ओरिजिन होता है। क्लियर? इसके बाद डिस्कस हुआ था आप लोगों से फर्स्ट आपका प्रॉपर Connective Tissue जिसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया था, एक डेंस और एक लूज। डेंस के अंदर दो कैटेगरी पड़ी थी, एक था yellow fibrous dense proper connective tissue, एक था white fibrous dense proper connective tissue. White fibrous के अंदर दो कैटेगरी है, एक रेगुलर और एक इरेगुलर। रेगुलर के अंदर टेंडन एग्जांपल है जो बोन को मसल्स, मसल्स को बोन से अटैच करता है। और सेकंड नंबर अगर अपने बात करते हैं एक कैटेगरी इसके अंदर इरेगुलर, इरेगुलर शीट की फॉर्मेशन करता है। White fibrous dense proper connective tissue irregular होता है और मतलब इरेगुलर की अगर बात करें तो वो शीट की फॉर्मेशन करेगा और शीट के अंदर ग्लीसन्स कैप्सूल जो आपको लीवर पे मिलेगा, रीनल कैप्सूल जो आपको किडनी पे देखने को मिलेगा। एपीमाइशियम जो आपको आपके मसल्स जो मसल फैशिया होते हैं उनके ऊपर आपकी कवरिंग जो होती है उसको क्या बोलते हैं, एपीमाइशियम बोला जाता है। एपीओस्टियम जो बोन के ऊपर आपको देखने को मिलता है उसको एपीओस्टियम बोलते हैं। पेरिकॉन्ड्रियम, पेरी पेरिकार्डियम जो हार्ट के चारों तरफ आपको देखने को मिलेगा। ड्यूरामेटर आपको देखने को मिलेगा ब्रेन पे, एपिकॉन्ड्रियम और ये आपको मिलेगा कार्टिलेज पे, और सबसे लास्ट के अंदर होता है कॉर्निया ऑफ आई। एक चीज ध्यान रखना, जो मैंने यहाँ पर एपीओस्टियम बोला है या फिर एपिकॉन्ड्रियम बोला है, आपको इसको पेरीओस्टियम और पेरिकॉन्ड्रियम भी लिखा हुआ मिल सकता है, क्योंकि स्पेसिफिकली अगर आप देखें तो एपिकॉन्ड्रियम जैसा कोई वर्ड होता नहीं है, पेरिकॉन्ड्रियम आता है या फिर पेरीओस्टियम वर्ड स्पेसिफिकली यूज में आता है। जो सबसे बाहर की लेयर होती है ना, उसके लिए पेरी वर्ड अपने यूज कर सकते हैं। जैसे एपिकॉन्ड्रियम आपका है, कल किसी बच्चे ने पूछा भी था शायद, किसने पूछा था एपिकॉन्ड्रियम, ये पूछा था ना, हाँ सुन लो, एपी जो कॉन्ड्रियम होता है, एपिकॉन्ड्रियम के अंदर सबसे होता ये पेरिकॉन्ड्रियम ही है। इसमें दो लेयर होती हैं एक्चुअली, सबसे बाहर जो होते हैं वो फाइबर्स होते हैं और अंदर की तरफ है ना जो कॉन्ड्रियो कॉन्ड्रियोसाइट वाली जो सेल्स होती है ना, वो सेल्स आपको अरेंज देखने को मिलेगी। बट जो पेरिफेरी है वहां पे तो होंगी कॉन्ड्रियोब्लास्ट, उसके अंदर होगी कॉन्ड्रियोसाइट। जो लेकुना होता है ना, लेकुना, लेकुना के अंदर तो आपको हमेशा कॉन्ड्रियोसाइट मिलेगा, मतलब मैच्योर्ड सेल मिलेगा। और जो पेरिफेरी होती है ना, चाहे वो अंदर की पेरिफेरी हो चाहे वो बाहर की तरफ हो, टर्मिनल जो साइट हो, वहां पे ओस्टियोब्लास्ट और कॉन्ड्रियोब्लास्ट होती है इन केस ऑफ कार्टिलेज और in case of bone. Clear, ये ध्यान रख लेना। अब अगर मैं एपिकॉन्ड्रियम बोल रहा हूं it means मैं पेरिकॉन्ड्रियम की ही बात कर रहा हूं, और उसमें दो लेयर है, बाहर फाइबर और अंदर सेल, और सेल भी वो जो डिवाइडेशन वाली सेल्स हैं। क्लियर। और बिल्कुल अंदर लेकुना में आ जाओगे तो आपको कॉन्ड्रियोसाइट मिलेंगी। क्लियर। फिर उसके बाद डिस्कस हुआ था कॉर्निया ऑफ आई, और ये लूज प्रॉपर कनेक्टेड, सॉरी ये आपका व्हाइट फाइब्रस के अंदर जो शीट की फॉर्मेशन होती है वो पूरा कंप्लीट डिफाइन किया था। उसके बाद आ जाइए white yellow fibrous dense proper connective tissue के अंदर दो कैटेगरी, एक रेगुलर और एक इररेगुलर। जो इररेगुलर है उसमें <laughs> आता है आपका <coughs> इररेगुलर के अंदर आपका इसके अंदर आता है, अगर बात करें तो wall of blood and lymph, और इधर क्या आ जाएगा vessels, wall of blood and lymph vessels. और सेकंड नंबर अगर yellow fibrous dense proper connective tissue की बात की जाए रेगुलर में तो क्या आएगा लिगामेंट, जो बोन को बोन से अटैच करता है। दोबारा से सुन लें, येलो के अंदर दो कैटेगरी, इररेगुलर और रेगुलर। इररेगुलर में wall of blood vessels and lymph vessels, ये मैंने आपको ट्यूनिका मीडिया के अंदर बताया था, वहां पे लिखा हुआ है इलास्टिक फाइबर्स, ठीक है। और second number yellow fibres regular proper connective tissue, जो लिगामेंट इसका एग्जांपल है, बोन से बोन को कनेक्ट करता है। इररेगुलर में व्हाइट फाइबर्स में देखोगे तो टेंडन आपके, इररेगुलर की अगर बात करेंगे तो उसमें स्किन आपकी एनसीईआरटी ने एग्जांपल दिया और रेगुलर के अंदर टेंडन एग्जांपल दिया। क्लियर। अब आ जाइए उसके बाद, उसके बाद आप अच्छे से एनालाइज करें, आप लोगों से डिस्कस हुआ था एनसीईआरटी का ये डायग्राम आप अच्छे से एनालाइज कर चुके हैं। सेल्स की लेबलिंग आपको पता होनी चाहिए। लूज प्रॉपर Connective Tissue के दो पार्ट हैं, एक होता है एरियोलर, एक होता है आपका एडिपोज। एडिपोज के अंदर मैंने दो बताए थे on the basis of monolocular and multilocular. Monolocular के भी पे आप व्हाइट फैट बोलेंगे और मल्टीलोकुलर के भी पे आप ब्राउन फैट बोलेंगे। क्लियर। यहाँ पे फैट डिपोजिशन आपको देखने को मिलता है। सेकंड होता है एरियोलर, जिसमें तीनों सेल्स आपको मिलेंगी, फाइब्रोब्लास्ट, मास्ट सेल और macrophages. Just binded to the skin आपको दोनों के दोनों देखने को मिलते हैं। क्लियर।
उसके बाद आप लोगों से जो व्हाइट फैट होता है उसमें एनर्जी अपने को कम मिलती है, ब्राउन फैट के अंदर एनर्जी ज़्यादा ज़्यादा मिलती है, क्योंकि ब्राउन फैट के अंदर छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स होते हैं तो माइटोकॉन्ड्रिया को स्पेस मिल जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया अच्छा खासे होते हैं, वहाँ पे आपको न्यूक्लियस सेंटर में मिलता है, यहाँ पे न्यूक्लियस आपको पेरीफ्री पे मिलेगा और माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर क्या होता है इनकम्पेरेटिवली कम होता है, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोगों से डिस्कस हुआ था fluidic connective tissue. Fluidic connective tissue के अंदर दो पार्ट हैं, एक आपका ब्लड और दूसरा क्या है लिम्फ। ब्लड की स्टडी को बोलते हैं हिमेटोलॉजी और ब्लड की फॉर्मेशन को बोलते हैं हेमेटोपोइसिस। ब्लड को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक प्लाज्मा और दूसरे क्या है फॉर्म्ड एलिमेंट। 55% प्लाज्मा होती है, 45% क्या होते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट। इस 55% प्लाज्मा में के अंदर 90 से 92% आपको वाटर मिलेगा और रेस्ट ऑफ जो आपको मिलेंगे 6 टू 8% प्रोटीन मिलते हैं। 90 से 92% वाटर के अंदर आपको आयंस भी मिलेंगे, सॉल्ट्स भी मिलेंगे, गैसेस भी मिलेंगी और नंबर ऑफ कंपोनेंट्स मिलेंगे जो आपको चैप्टर नंबर 16 से 22 तक सोचने हैं। चैप्टर नंबर 16 से आप सोचने बैठेंगे तो आपको ग्लूकोज है, अमीनो एसिड है, फैटी एसिड है, ग्लिसरॉल है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, urea, uric acid, hormones, vitamin and antibodies आपको देखने को मिलती हैं। और उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ प्रोटीन्स की, तो प्रोटीन्स के अंदर आपको एल्बुमिन प्रोटीन जो ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करता है, प्रोथ्रोम्बिन है, फाइब्रिनोजन है जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं, और ग्लोबुलिन प्रोटीन है जो इम्यून सिस्टम डिफेंस मैकेनिज्म के अंदर वर्क करते हैं। Plasma without clotting factor serum कहलाता है, और जो ग्लोबुलिन प्रोटीन है वो अल्फा, बीटा और गामा तीन तरीके की होती है। अल्फा और बीटा की जो फॉर्मेशन होती है वो लीवर में होती है और गामा जो होती है वो लिम्फ नोड के अंदर सिंथेसाइज की जाती है। गामा ग्लोबुलिन के और ग्लोबिन प्रोटीन के अंदर मैंने आपको डिफरेंस बताया था। गामा ग्लोबुलिन जो होती है वो तो एक प्रोटीन है, क्या है, एक प्रोटीन है, और वो जनरली आपको कहाँ एंटीबॉडी की तरह बिहेव करती है। और जो ग्लोबुलिन होती है वो IgG, IgA, IgM, IgE और IgD, immunoglobulin G, immunoglobulin A, immunoglobulin M, E and D. G जो होती है वो प्लासेंटा क्रॉस कर सकती है, ए जो फर्स्ट मदर मिल्क के अंदर कोलेस्ट्रम में आपको देखने को मिलेगी, एम जो होती है फर्स्ट टाइम माइक्रोब इन्फेक्शन की वजह से एक्टिवेट होती है और बी सेल सरफेस मार्कर है, ई एलर्जिक रिएक्शन में एक्टिवेट होगी, और जो डी होती है वो बी सेल सरफेस मार्कर की तरह बिहेव करती है। ये सारे जनरल पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए इम्यूनोग्लोबुलिन के रिगार्डिंग। क्लियर? आफ्टर that आपको पता होना चाहिए ग्लोबिन जो प्रोटीन जो इससे डिफरेंट होता है वो हीमोग्लोबिन के अंदर प्रोटीन पार्ट बनाता है, और हीमोग्लोबिन के अंदर जो प्रोटीन पार्ट होता है उसके अंदर आपको यूनिट्स डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स देखने को मिलती है। अगर बच्चे की बात करें एम्ब्रियोनिक स्टेज में, फीटल स्टेज में बात करें तो एचबीएफ होता है, या फिर एच बी ए वन और एच बी ए टू आपको एडल्ट स्टेज में देखने को मिलेगा। जो एचबीएफ होता है उसमें टू अल्फा और टू गामा यूनिट होती है, जबकि अगर बात की जाए टू अल्फा और टू बीटा, टू अल्फा और टू डेल्टा यूनिट्स आपको एच बी ए वन और एच बी ए टू के अंदर देखने को मिलती है, जो एडल्ट पर्सन के अंदर होगी। ठीक है, हीमोग्लोबिन से अगर मैं ग्लोबिन को अलग करता हूं तो आपके पास में एक पार्ट बचता है, एक पार्ट बचता है वो होता है हीम। हीम के अंदर पोरफायरिन रिंग और एफ ई प्लस टू होता है। एफ ई प्लस टू अगर निकाल दूं तो क्या बनेगा, पोरफायरिन रिंग, और वो पोरफायरिन रिंग जो होता है फर्दर किसकी फॉर्मेशन करता है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन जो बाइल पिगमेंट्स होते हैं उसकी फॉर्मेशन करता है। ये बाइल जूस के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। और उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ ये फर्दर जाकर के यूरोबिलिनोजन और स्टर्कोबिलिनोजन की फॉर्मेशन करते हैं। क्लियर, ये आप लोगों से डिस्कस हुआ था। उसके बाद आप लोगों को बताया गया था कि जो फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं उन फॉर्म्ड एलिमेंट के अंदर आरबीसी की बात की जाए तो आरबीसी की जो शेप होती है वो बाइकनकेव होती है। आरबीसी के अंदर मैच्योर आरबीसी जो होती है वो ई न्यूक्लिएटेड होती है, न्यूक्लियस उसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है, एक्सेप्ट फ्रोग जो आपके सिलेबस में है उसमें न्यूक्लिएटेड आरबीसी आपको मिलेगी। मैमल्स में पूछे कि आरबीसी न्यूक्लिएटेड किसमें होती है तो आप कैमल और लामा, ऊँट और लामा आप बता सकते हो, उसके अंदर आपको आरबीसी न्यूक्लिएटेड देखने को मिलेगी। आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस और अदर सेल ऑर्गेनल जो एब्सेंट होते हैं, चाहे माइटोकॉन्ड्रिया हो, ईआर हो, चाहे गोल्जी बॉडी हो, सब एब्सेंट होते हैं due to the filling of the haemoglobin. Haemoglobin ज्यादा से ज्यादा भरना होता है। अगर हंड्रेड एमएल ऑफ ब्लड की बात करें तो twelve to sixteen gram haemoglobin मिलेगा। आरबीसी की अगर सरफेस की बात करें, आरबीसी की मेम्ब्रेन को डोनेंस मेम्ब्रेन बोलते हैं। आरबीसी की जो मेम्ब्रेन होती है उसमें स्पेक्ट्रिन प्रोटीन्स आपको देखने को मिलेंगे। आरबीसी की मेम्ब्रेन पे ब्लड ग्रुप एंटीजन्स होते हैं, आईजीए, आईजीबी। इनको जो कोड करने वाला जीन होता है वो आई जीन होता है, और ये जो जीन होता है ये मल्टीपल एलीलिज्म शो करता है, मल्टीपल एलील इसके अंदर देखने को मिलते हैं। इसके थ्री एलील्स होते हैं, आई ए, आई बी और एक आई। आई ए और आई बी में शुगर पैटर्न होता है और आई में नहीं होता है। जीनोटाइप देखोगे तो सिक्स बनेंगे, फिनोटाइप देखोगे तो फोर बनेंगे। ये आप लोगों से डिस्कस हुआ था। उसके अलावा आरबीसी की बात की जाए तो आरबीसी का काउंटा जो रहता है five to five point million per millimetre cube रहता है। वन ट्वेंटी डेज इसका लाइफ स्पैन रहता है। ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी आप किसको बोलते हो? स्प्लीन को बोला जाता है। एम्ब्रियोनिक स्टेज में सबसे पहले आरबीसी आपकी योक सैक से बनती है, इरिथ्रोपोइसिस इस प्रोसेस को बोलते हैं। और एक बात अच्छे से ध्यान रख लेना, इरिथ्रोपोइसिस इस प्रोसेस को बोलते हैं। उसके अलावा अपनी बॉडी के अंदर थायराइड के सिक्रेट होने वाला थायरोक्सिन है, कॉर्टिसोल जो एड्रिनल से कोर्टेक्स से रिलीज होता है, या फिर इरिथ्रोपोइटिन जो जक्स्टाग्लोमेरुलर सेल से रिलीज होता है, ये भी आरबीसी प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। ये सारे जनरल पॉइंट आप लोगों से रिगार्डिंग टू आरबीसी डिस्कस हुए थे। और आरबीसी कलरफुल होती है due to the presence of haemoglobin, उसकी वजह से आपको ये रेड कलर का देखने को मिलता है। इसका शेप याद रखना, शेप के भी यहाँ पे क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। और जो हायर एल्टीट्यूड की अगर अपने बात करते हैं या फिर जो हिली एरिया के अंदर जो पर्सन रहते हैं उनके अंदर आरबीसी का नंबर क्या रहता है, ज्यादा रहता है। जो किस चीज को जो है रेगुलेट करता है, जब एक तरीके से अपने बात करते हैं, जब आप हिली एरिया में ऊपर की तरफ जाते हो तो वहाँ पे प्रेशर क्या हो जाता है, इनकम्पैरेटिवली कम हो जाता है। अगर प्रेशर कम है तो ओवरऑल गैसेस की जो उसके अंदर पार्शियल प्रेशर है वो भी कम हो जाएगा। वो कम होगा तो ऑक्सीजन के अमाउंट उस एरिया में क्या है, कम। ऑक्सीजन के अमाउंट कम है तो अपनी बॉडी के अंदर रिक्वायरमेंट तो ऑक्सीजन की उतनी रहेगी अकॉर्डिंग टू फिजियोलॉजिकल function. तो अपनी बॉडी जो होती है वो खुद को एडेप्ट करती है और आरबीसी का नंबर क्या होती है, बढ़ा लेती है। इसी वजह से आरबीसी का नंबर जो होता है वो हिली एरिया में मिलने वाले पर्सन के अंदर ज्यादा होता है। ये चीज मैंने आपको बता दी है, अब इकोलॉजी के अंदर दोबारा पढ़ लेना। इधर आ जाओ वापिस, सुनो ऐसे तो अथा है। नेक्स्ट अब आ जाइए ल्यूकोसाइट। सेकंड नंबर है ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट के अंदर आप बोलते हैं डब्ल्यूबीसी 6000 टू 8000 पर मिलीमीटर क्यूब आपको ल्यूकोसाइट देखने को मिलती है। दो होती है, ग्रेनुलोसाइट और एक ए ग्रेनुलोसाइट। ग्रेनुलोसाइट की बात करें तो न्यूट्रोफिल है, बेसोफिल है, इओसिनोफिल है, 60 टू 65% है, two to three point five to one percent है और टू टू थ्री परसेंट है। ये ट्वेल्व आर, टेन आर और फोर्टीन आर. शेप की अगर बात करें, सेल अगर देखें तो सेल के अंदर आपको जो है जो इनका न्यूक्लियस होता है मल्टी लोब्ड होता है, यहाँ पे न्यूक्लियस एस शेप होता है और यहाँ पे न्यूक्लियस बाई लोब्ड होता है। फर्स्ट की बात की जाए तो फैगोसिटिक एक्शन शो करेगी। सेकंड की अगर बात की जाए तो हिस्टामिन, हेपेरिन और साइटोनिन को रिलीज करती है। उसके अलावा इंफ्लामेटरी रिएक्शंस के अंदर एक्टिवेट होती है। थर्ड की बात करें तो ये अपना इन्फेक्शन को रेजिस्ट करती है और उसके साथ साथ एलर्जिक रिएक्शन के अंदर एक्टिवेट होती है। ये सारे इनेट इम्यूनिटी का पार्ट है। इसके साथ साथ एक और होती है नेचुरल किलर सेल, जिनके बारे में मैंने बताया था ग्लव्स वाली। और इधर दूसरी अगर बात करें तो ये क्या होते हैं, एक ग्रेनुलोसाइट जिसमें मोनोसाइट और लिम्फोसाइट आते हैं। मोनोसाइट की बात की जाए तो इनका लाइफ स्पैन अराउंड 24 आवर रहता है। कितना रहता है? 24 आवर। लिम्फोसाइट की बात की जाए तो इनका लाइफ स्पैन अराउंड कितना रहता है? 4 टू 6 डेज आप बोल सकते हो, 4 टू 5 डेज 6 डेज आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट की फॉर्मेशन करती है and T lymphocyte is responsible for the further mature in T helper cell और टी साइटोटॉक्सिक सेल खुद ही मैच्योर होती हैं। डिवाइड वर्ड आप यूज नहीं करेंगे यहाँ, ये ध्यान रख लेना। मैंने आपको बोला था ब्लड सेल कभी भी डिवाइड नहीं होती हैं। एक बार बन गई हिमेटोपोइटिक स्टेम सेल से, प्रोजेनिटर सेल से, उसके बाद में फर्दर डिवाइड नहीं होंगी। खुद को मॉडिफाइड कर करके different different kind of identity दे सकती हैं। तो lymphocyte, T lymphocyte, T helper तक तो बात, टी साइटोटॉक्सिक तक तो बात ठीक थी, क्योंकि टी साइटोटॉक्सिक भी फैगोसिटिक एक्शन शो करती है। बट टी हेल्पर में जब आप जाते हो ना, तो टी हेल्पर जाकर के बी सेल के पास जाकर के रोती है और बोलती है कि जो आया हुआ एंटीजन है उसके अगेंस्ट स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनाओ। तो बी हेल्पर सेल, जो बी सेल्स होती हैं वो फर्दर प्लाज्मा सेल्स के अंदर कन्वर्ट होकर के एंटीबॉडी को सिंथेसाइज करती हैं। neet एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि प्लाज्मा सेल्स क्या बनाती हैं या फिर antibody synthesize from which type of cell, answer था प्लाज्मा सेल। उसके अलावा वो मेमोरी सेल भी बनाती है ताकि दूसरी बार कोई अगर सेम पैथोजन बॉडी के अंदर आता है तो पहले से ही आपका जो है इस रिस्पॉन्स जो है वो मतलब जिसको अपने बोलते हैं सेकेंडरी जो रिस्पॉन्स होता है वो अच्छा खासा आपको देखने को मिलेगा और जल्दी आ जाएगा। पहले रिस्पॉन्स 9-10 दिन में मिल रहा है और दूसरा रिस्पॉन्स सेकंड टाइम अगर माइक्रोब इन्वेड करता है तो 2 टू 3 डेज के अंदर ही आपको रिस्पॉन्स देखने को मिल जाएगा आपके इम्यून सिस्टम का। ठीक है, फिर मोनोसाइट की बात करें तो इसका फैगोसिटिक एक्शन होता है 6 टू 8% होती है और लिम्फोसाइट होती है 20 टू 25%। ये जनरल आप लोगों से डिस्कस हुआ था। After that we discuss about the platelets. Platelets के बारे में डिस्कस किया था। थ्रोम्बोसाइट इनको बोलते हैं, ये कोई ट्रू सेल नहीं है, मेगाकैरियोसाइट के फ्रेगमेंट से ये बनती हैं। और इनकी अगर बात की जाए तो प्लेटलेट्स दो फैक्टर रिलीज करती है, प्लेटलेट डिराइव्ड क्लोटिंग फैक्टर और प्लेटलेट डिराइव्ड ग्रोथ फैक्टर। जो क्लोटिंग फैक्टर है वो तो क्लोट में हेल्प करते हैं, थ्रोम्बोकाइनेज को जाकर के एक्टिवेट करेंगे, प्रोथ्रोम्बो थ्रोम्बोप्लास्टिन रिलीज करेंगे, प्रोथ्रोम्बोकाइनेज को थ्रोम्बोकाइनेज में कन्वर्ट करेंगे। आफ्टर दैट क्लोटिंग जो है प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। सेकंड थिंग इज दैट कि platelet derived growth factor which is responsible for the wound healing, जो सेल्स आसपास की जी जीरो स्टेज में बैठी होती है उनको एक्टिवेट कर करके वापस डिवीजन के लिए बोलती है ताकि जो डैमेज हुआ है उस डैमेज को रिपेयर किया जा सके। ये जनरल पॉइंट है प्लेटलेट प्लेटलेट्स को लेकर के। और प्लेटलेट्स की अगर नंबर की बात करें तो 1.5 लाख टू 3.5 लाख पर मिलीमीटर क्यूब आपको देखने को मिलता है। इनका नंबर या फिर किसी तरीके से अगर प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं तो क्लोटिंग डिसऑर्डर स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे हीमोफीलिया की अगर अपने बात करें, क्योंकि प्लेटलेट जो होती है प्लेटलेट क्लोटिंग फैक्टर्स को एक्टिवेट करती है और अगर क्लोटिंग फैक्टर्स ही एक्टिवेट नहीं हुए तो फर्दर क्लोटिंग डिसऑर्डर जो है होना स्टार्ट हो जाते हैं। लास्ट लास्ट लाइन लिखिए, इंपॉर्टेंट लाइन है आपकी एनसीईआरटी में प्लेटलेट्स को लेकर के। After that we discuss about the lymph. Lymph के अंदर दो कैटेगरी मैंने आपको बताई थी। अगर लिम्फ।
लिम्फ जो होता है वो ब्लड प्लाज्मा ब्लड प्लाज्मा का जो कॉन्स्टिट्यूएंट आपको देखने को मिलता है एग्जैक्ट वैसा ही कॉन्स्टिट्यूएंट आपको लिम्फ के अंदर देखने को मिलता है। एक्चुअल में अगर मैं बात करता हूँ ब्लड में से आप ब्लड के जो आरबीसीज है उनको निकाल दीजिए या फिर लार्जर प्रोटीन्स को निकाल दीजिए तो रेस्ट ऑफ जो कंपोनेंट होंगे वो पूरे लिम्फ को ही रिप्रेजेंट करते हैं। उसके अलावा एक चीज और आप सुने, इसके अंदर कैल्शियम और फॉस्फेट के अमाउंट इनकम्पैरेटिवली कम होती है regarding to the blood plasma उसके कंपेरिजन में, और इसके अंदर ग्लूकोज का अमाउंट इनकम्पैरेटिवली क्या होता है, ज्यादा होता है। और जब ये टिश्यू के अंदर प्रेजेंट होगा तो टिश्यू फ्लूइड या इंटरस्टिशियल फ्लूइड की तरह वर्क करेगा, which is responsible responsible for the nutrient exchange और द गैसेस एक्सचेंज मेनली। ये दो आपको पॉइंट देखने को मिलते हैं। और उसके अलावा अगर ये लिम्फ वेसल्स में प्रेजेंट होगा तो लिम्फ की तरह ये बिहेव करता है। और लिम्फ जो होता है वहां पे आप uh, दो चीजें मेन इंपॉर्टेंट लिम्फ के रिगार्डिंग आपको याद रखना है। वैसे तो ओवरऑल सेम ही है, कुछ ऐसा डिफरेंस डिफरेंस नहीं है, बट लिम्फेटिक वेसल्स में जब होगा तब अपने इसको लिम्फ बोलते हैं, ठीक है। और लार्जर वेन के अंदर इनकी जो लिम्फेटिक वेसल्स है आसपास के टिश्यू से जब इसके अंदर एक्सचेंज हो जाता है तो जो बचा हुआ जो फ्लूइड है उसको लार्जर वेन्स के अंदर छोड़ देती हैं। और ये लैक्टियल डक्ट की फॉर्मेशन भी करती हैं अपने इंटेस्टाइनल विलाई के अंदर, और लैक्टियल डक्ट फैट एब्जॉर्प्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और अपने इम्यून सिस्टम को भी एक्टिवेटेड रखती है। अगर कोई डैमेज टिश्यू के अंदर कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वहां पर टिश्यू फ्लूइड जो होता है वहां पे आपको डब्ल्यूबीसी देखने को मिलेगी जो माइक्रोब को इन्वेड करेंगे। ये सारे जनरल पॉइंट आपको रिगार्डिंग टू लिम्फ पता होने चाहिए। This is a fluidic connective tissue, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद अपनों ने डिस्कस किया था फ्लूइडिक Connective Tissue के बाद अगर अपने बात करें तो आपको पता होना चाहिए स्केलेटन Connective Tissue के बारे में। स्केलेटन Connective Tissue के अंदर दो पार्ट है, एक है बोन और दूसरा क्या है कार्टिलेज। अगर मैं फाइब्रोब्लास्ट सेल्स की बात करता हूं तो उसके अंदर जो बोन को बनाने वाली सेल्स होंगी उनको क्या बोलेंगे, ओस्टियोब्लास्ट उनको, और जो मैच्योर सेल होंगे ओस्टियोसाइट, और जो बोन को डिस्ट्रॉय करेगी वो क्या होगी, ओस्टियोक्लास्ट सेल। इनकी जो मैट्रिक्स होती है उसमें फाइबर्स और ओसिन प्रोटीन मिलता है। उसके अलावा कैल्शियम फॉस्फेट, मैग्नीशियम फॉस्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम फॉस्फेट की अमाउंट जो अराउंड एट्टी परसेंट के अराउंड कैल्शियम आपको फॉस्फेट देखने को मिलेगा, ये ध्यान रख लेना। यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं एटी परसेंट। उसके अलावा अगर बात की जाए कार्टिलेज की तो कॉन्ड्रियोब्लास्ट सेल होंगी, कॉन्ड्रियोसाइट एंड कॉन्ड्रियोक्लास्ट, ये तीनों सेल्स आप अच्छे से जानते हैं जो फाइब्रोब्लास्ट सेल्स के मॉडिफिकेशन से ही बनती है। इनकी जो मैट्रिक्स होती है वो सॉफ्ट होती है, प्लायबल होती है। सेम चीज आपको चैप्टर नंबर ट्वेंटी के अंदर एक पैराग्राफ दिया हुआ है स्केलेटन सिस्टम की, फर्स्ट फाइव लाइन्स जाकर के देखेंगे, वहां पे मेंशन किया हुआ है प्रॉपर, जो आपको मैं यहाँ बता रहा हूँ। सेल्स के नाम नहीं लिए बट कार्टिलेज और बोन के बारे में जनरल बताया हुआ है कि इसकी मैट्रिक्स हार्ड होती है, सोल्ट का डिपोजिशन हो जाता है, इसकी मैट्रिक्स के हार्ड नहीं होती है, कॉन्ड्रोइटिन प्रोटीन मिलता है, सल्फेटेड पॉलीसैकेराइड मिलते हैं, म्यूकोपॉलीसैकेराइड इनके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर? तो ये दोनों आपको पता होने चाहिए। उसके उसके बाद आप लोगों से डिस्कस हुआ था बोन का स्ट्रक्चर, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। होता क्या है, ये बोन की अगर स्ट्रक्चर को मैं यहाँ से कट लगाता हूँ, कट लगाने के बाद आपको ऐसा देखने को मिलेगा। मिड का जो येलो पार्ट है वो येलो बोन मैरो बनाता है, और जो अपर साइड के अंदर कॉर्नर्स होते हैं वो स्पॉन्जी बोन को रिप्रेजेंट करते हैं, और बीच में खोखला पार्ट येलो बोन मैरो, और उसके आउटर साइड के अंदर कॉम्पैक्ट बोन आपको देखने को मिलती है। अपर साइड की जो स्पॉन्जी बोन होती है उनमें ट्रेबिक्यूली होती है, मैंने आपको नहीं बताया, ट्रेबिक्यूली के अंदर रेड बोन मैरो जो है वो फिल रहता है, जहां पे हिमेटोपोइसिस प्रोसेस चलता है। क्लियर? और जो अपर दोनों कॉर्नर्स हैं, मतलब जो टर्मिनल पार्ट है वो एपिफाइसिस होते हैं, और जो मिड वाला पार्ट है उसको डायाफाइसिस बोलते हैं। And epiphysis and diaphysis separated by the.
मेटाफाइसिस। और मेटाफाइसिस और जो एपिफाइसिस उनके बीच में एपिफाइजियल प्लेट बनता है, अगर एक बार वो बन गया तो बोन जो है लेंथ में ग्रोथ करना बंद कर देती है। ये चीज ध्यान रखनी है आप लोगों को। कॉम्पैक्ट बोन का अगर मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाऊं तो कट कर करके आपको बताया हुआ है, ये जो कट कर करके मैंने यहाँ पे बताया उस कॉम्पैक्ट बोन के अंदर दो चीजें आपको देखने को मिलती हैं। इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी के अंदर डायरेक्टली तो कुछ मेंशन नहीं किया है, बट इनडायरेक्टली एक डायग्राम जो दिया है उसके अंदर मिड पार्ट जो ब्लैकिश आपको देखने को मिलता है वो हैवर्शियल कैनाल को बताता है। इनके बीच में जो रेड रेड मैंने बनाया है वो हैवर्शियन कैनाल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बट ये लिटरली जो आपस में अटैच है ये क्या होती है, वॉकमैन कैनाल। ये तो मैंने दिखा दी, दिखती नहीं है, ये अंदर से अटैचमेंट है। समझ में आई बात? तो मैंने इसको इतना सा पार्ट ना बता करके, आपकी एनसीईआरटी ने इतना सा डायग्राम दिया हुआ है, इतना पार्ट ना बता करके पूरा ही डिफाइन कर दिया इसको। अगर मैं यहां से कट लगाता हूं, कट लगाने के बाद ही आपको ऐसा देखने को मिलेगा। Yellow bone marrow is responsible for the fat storage mainly, but in severe condition ये येलो बोन मैरो रेड के अंदर भी कन्वर्ट हो सकता है। अगर आपका रेड बोन मैरो मतलब खत्म हो गया है, कुछ ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, तो ये कन्वर्ट हो सकता है, ये ध्यान रख लेना। बट मेन इसका वर्क फैट स्टोरेज के लिए रहता है और red bone marrow haematopoiesis process के थ्रू ब्लड सेल्स को बनाता है। ये था बोन के रिगार्डिंग। अब बोन आपके सिलेबस में इतना डिटेल नहीं दी हुई है, बोन के टाइप्स आपके सिलेबस में नहीं है, ये तो मैंने आपको समझने के लिए बता दिए हैं। फर्स्ट वन इसके अंदर कार्टिलेजिनस बोन, जो पहले अपनी बॉडी के अंदर कार्टिलेज बनता है, फिर कार्टिलेज के अंदर उसकी मैट्रिक्स के डिपोजिशन हटा दो, उसमें सॉल्ट का डिपोजिशन करो, उसको बोन में कन्वर्ट कर लो। भाई बने तो फाइब्रोब्लास्ट सेल से ही है, बने किससे हैं? फाइब्रोब्लास्ट सेल से। तो कार्टिलेजिनस जो होते हैं वो कार्टिलेज से बनी हुई बोन होती है, जिसमें फोर लिम्स हाइंड लिम्स जो होते हैं सारे किसमें आते हैं? कार्टिलेजिनस बोन की कैटेगरी के अंदर आते हैं। Second number and most important जो बोन्स होती है जिनको कलाजात अस्थियां बोलते हैं या मेम्ब्रेनस बोन बोलते हैं, ये मेम्ब्रेनस या डर्मल जो बोन होती है, स्कैपुला है, क्लेविकल है, स्टर्नम है, रिब्स है। आप कहेंगे सर हम कैसे याद रखें इनको? जो बॉडी के बॉडी की आउटर जो वॉल है उससे जो चिपकी हुई जितनी भी बोन्स होती है ना, वो सारी की सारी बोन्स किसमें आती हैं? कलाजात अस्थियों में, मेम्ब्रेनस बोन के अंदर आती हैं। आप देख लो स्टर्नम, आप देख लो आपका स्कल, आप देख लो आपके स्कैपुला, आप देख लो रिब्स। समझ में आ रही है बात? ये ये जो फ्लैट बोन्स जितनी भी आ रही हैं ये सारी की सारी मेजरली किसका पार्ट होती है? मेम्ब्रेनस बोन का पार्ट होती है। जो डर्मिस के अंदर, आप ये सोचो डर्मिस में सारी सेल बैठी है, डर्मिस में फाइब्रोब्लास्ट भी बैठा है, और डर्मिस के अंदर ही फाइब्रोब्लास्ट के डिपोजिशन से बोन बना देगी बाद में। इसी वजह से इनको क्या बोलते हैं? डर्मल बोन। क्या बोलते हैं? डर्मल बोन। कुछ समझ में आया? नेक्स्ट इधर आ जाइए, सिसामोइड, इसको पटेला, पटेला जानते हो कहाँ होता है? कौन से ब्रेन के कौन से पार्ट में होता है? ठीक है, नी कैप अच्छे से जानते हो, ये जो नी जॉइंट होता है ना, कौन सा, बॉल एंड सॉकेट या फिर आ, कोई और? हिंज जॉइंट। कौन सा जॉइंट होता है? हिंज जॉइंट। हिंज जॉइंट के ऊपर जो कवरिंग मिलती है ना वो क्या होती है? पटेला। और उसके अलावा ossified bone, os cordis and os penis. Os penis काफी सारे जो रोडेंट्स animals होते हैं उनके अंदर पेनिस के अंदर बोन प्रेजेंट होती है, that is considered as an os penis. And os cordis, deer जानते हो, हिरन, हिरन के अंदर हार्ट के अंदर जो सेपरेशन होते हैं वहां पे आपको बोनी डिपोजिशन हो जाता है, बोनी है, मेसोडर्मल सेल ही तो होती है, और उसकी वजह से वहां पे आपको बोन से सेपरेशन देखने को मिलता है हार्ट के अंदर। क्लियर? तो ये आपके सिलेबस में नहीं है, आपको जो याद रखना है इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट है ये। और सीसामोइड का पटेला एग्जांपल प्रीवियस ईयर्स के अंदर पहले पूछा गया है 2010 से पहले, इस वजह से मैंने आपको ये बता दिया 2010 से पहले, उसके बाद में नहीं है सीसामोइड, ये भी ध्यान रख लेना। अब आ जाइए कार्टिलेज की अगर बात की जाए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और ये कार्टिलेज हाइलिन कार्टिलेज डायरेक्टली आपकी एनसीईआरटी में कहीं मेंशन नहीं किया हुआ है, बट इनडायरेक्टली हाइलिन कार्टिलेज ही है। हाइलिन कार्टिलेज की अगर बात की जाए तो आपका नेजल सेप्टा बनाता है, सी शेप जो आपके ट्रैकिया के अंदर रिंग्स प्रेजेंट होते हैं वो हाइलिन कार्टिलेज के होते हैं। रिब्स जो आकर के अटैच होती है फ्रंट के अंदर स्टर्नम से हाइलिन कार्टिलेज के थ्रू अटैच होती है। उसके अलावा हाइलिन कार्टिलेज आपको लैरिंग्स के अंदर देखने को मिलेगा। ये सारे के सारे आपको हाइलिन कार्टिलेज के एग्जांपल देखने को मिल रहे हैं। आप कहेंगे सर हाइलिन कार्टिलेज कहीं दिया है क्या? एक बार जाकर के देखना, आपकी जो एग्जाम्पलर बुक है ना, एग्जाम्पलर बुक के अंदर एक मैच द कॉलम दिया, उसमें मेंशन किया हुआ है हाइलिन कार्टिलेज। जो बोलता है ना कि नहीं पढ़ना, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए कि हाइलिन कार्टिलेज क्यों पढ़ना है। नेक्स्ट, इलास्टिक कार्टिलेज या येलो जो फाइब्रस होते हैं उनको इलास्टिक कार्टिलेज अपने टिप ऑफ अपना नोज का टिप है या फिर एक्सटर्नल पिन्ना है या फिर आपका एपिग्लोटिस मेंशन किया हुआ है एपिग्लोटिस के अंदर इलास्टिक कार्टिलेज। चैप्टर नंबर 17 के सेकंड पेज पे फोर फाइव नंबर लाइन जाकर के देखोगे मिल जाएगा। व्हाइट फाइब्रस की अगर बात की जाए तो pubic symphysis and intervertebral disc, ये दोनों एग्जाम्पल आपकी एनसीईआरटी में। आप ये सोचो कार्टिलेज के जो एग्जांपल्स दिए जा रहे हैं ना वो सारे एग्जांपल आपकी एनसीईआरटी में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे से मेंशन्ड है। ये लास्ट नहीं दिया हुआ, calcified head of the femur and the humerus, जो लॉन्ग बोन्स होती हैं उनके हेड जो होते हैं वो बाद में कैल्सिफाइड होते हैं, वो एक अलग सिनेरियो है। वहां पे कार्टिलेज का पहले तो फ्लैप होता है, फिर धीरे धीरे डिपोजिशन की वजह से वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, कैल्सिफाइड हो जाता है, ऐसा रहता है। तो आप इसको कैल्सिफाइड कार्टिलेज की कैटेगरी के अंदर रखते हैं। पर ये जो है ना हाइलिन कार्टिलेज, इलास्टिक कार्टिलेज और फाइब्रस कार्टिलेज, ये आपके सिलेबस में भी है और सारे एग्जाम्पल याद भी रखने हैं। वहां पर बोन के मैंने टाइप्स आपको याद रखने को नहीं बोले हैं। तो ये था पूरा कंप्लीट आपका जो Connective Tissue है, Connective Tissue का एक जनरल सारे पॉइंट्स मैंने आपको डिफाइन कर दिए हैं। एक।